हेलो फ्रेंड्स, आदाब। आज हम आपके सामने एक वीडियो प्रस्तुत करने जा रहे हैं जो आजकल के भाग दौड़ के लाइफ के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट एवं खास है। वीडियो का नाम शुरू करने से पहले carica papaya इंडियन ड्रग्स है, जिसको प्रूफ डॉक्टर डी एन राय साहब ने किया था। हमारे इंडिया में इसको पपीता के नाम से जानते हैं। यह प्लांट किंगडम की मेडिसिन है। इंडिया में डिफरेंट टाइप के नाम से पुकारते हैं। हमारे भारत में हर जगह पाए जाने वाला फल है। इस पर डिस्कस करने से पहले इसका इंट्रोडक्शन जान लेते हैं। तो मैं dr n Haque, भूतपूर्व professor, medical college and hospital. इसमें हर तरह के विटामिन्स पाए जाते हैं, A, B, C, D and E इत्यादि। इसके अलावा antibiotic, antiseptic, antifungal, anti inflammatory है। पुराने ज़माने में इसका यूज एबॉर्शन कराने के लिए किया जाता था, जब कोई मेडिकल फैसिलिटी फैसिलिटीज़ नहीं था। इसका मदर टिंचर कॉटन में भिगोकर यूट्रस के अंदर डाल दिया जाता था। थोड़ी देर के बाद यूट्रस का माउथ कॉन्ट्रैक्शन करना शुरू हो जाता था और भयंकर ब्लीडिंग होता था। किसी कारणवश एबॉर्शन कराने की आवश्यकता पड़ता तो carica papaya का मदर टिंचर यूज़ करा कराया जाता था। इसलिए प्रेग्नेंट लेडीज़ को पपीता खाने से मना किया जाता रहा है। डेंगू फीवर में पपीता का मदर टिंचर ज़रूर देना चाहिए, क्योंकि डेंगू फीवर में प्लेटलेट्स का परसेंटेज घटने का संभावना रहता है एवं हाई टेम्परेचर हो जाता है, क्योंकि प्लेटलेट्स का परसेंटेज बढ़ाने का एक बेहतरीन औषधि है। carica papaya तुरंत परसेंटेज को पूरा करता यानी बढ़ाता है एवं फीवर को भी कम कर देता है। अब carica papaya का लक्षण जान लेते हैं। लीवर का इनलार्ज होना, Hepatitis, cirrhosis of liver, jaundice एवं स्प्लीन में सूजन, दर्द या किसी तरह का इन्फेक्शन होना, पेशाब में जलन, पीलापन, दर्द के साथ पेशाब ड्रॉप बाय ड्रॉप होता है। इन सब में carica papaya छू मंतर के तरह काम करता है। पेट में गैस होना, सुबह सुबह खट्टा ढेकार, मिचली यानी नौसिया एंड वोमिटिंग, पेट में सूजन, दर्द, पैखाना में कब्जियत, बार बार जाना पड़ता है, कभी डायरिया, कभी dysentery, dyspepsia, weak digestion, undigested food material जैसे मीट एवं दूध से बना हुआ चीज़ बर्दाश्त नहीं होता है, कै हो जाता है इत्यादि। भूख एकदम नहीं लगता है। इस तरह के लक्षण होने पर carica papaya एक बेहतरीन एवं एक्सीलेंट रेमेडी के रूप में है। साथियों, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि जो भी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। अगर आप अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं तो मेरे चैनल या टेलीफोन के द्वारा कॉल कर सकते हैं। Thank you for watching my video. आदाब।